ओए ओए ओए। <laughs> आ जाओ।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं फिर आई हूँ न्यू ब्लॉग लेके, नई मन की बात लेके। तो फ्रेंड्स, त्योहारों का मौसम आ गया है और इस टाइम घर की साफ सफाई बहुत हो गई है, बहुत शुरुआत हो गई है, तो इसलिए टाइम बिल्कुल भी नहीं है। पर आप लोगों के लिए मैंने टाइम निकाला है कि नहीं आप लोगों के साथ बातचीत तो करनी है। तो फ्रेंड्स, आज मैं छोटी सी मन की बात जल्दी जल्दी कह देती हूँ। तो आज मेरी मन की बात ऐसी है फ्रेंड्स कि जैसे कि आज का टाइम जैसा शुरुआत हो गया है, बड़े हैं, बुजुर्ग हैं या बच्चे से लेके माँ बाप से लेके कोई भी है, internet और <clears throat> टीवी, मोबाइल ये सब लेके बहुत ज़्यादा टाइम अपना स्पेंड करने लग गए हैं। तो इस चक्कर में क्या होता है, जिसको जो चीज़ करनी होती है वो उस चीज़ का लक्ष्य एक तरह से खो देता है। मतलब धीरे धीरे वो internet, Facebook, whatsup में इतना ज़्यादा खो गए हैं लोग वाग कि अगर उनको कोई काम अगर करना हो तो उसको वो धीरे धीरे करना छोड़ देते हैं उस काम को। तो इसी आधारित पर मैं आपको एक अच्छी सी कहानी सुनाऊंगी, जिस कहानी को आप लोग सुन के ये समझ जाएंगे कि टीवी internet से थोड़ा सा हमें दूर रहना चाहिए। तो कहानी इस तरह से है फ्रेंड्स, एक बहुत बड़ा राज्य में एक योद्धा रहता था और योद्धा जो था बहुत ही सूरवीर था, मतलब बहुत ही ताकतवर था। उसकी फिगर विगर बहुत अच्छा था, बॉडी वॉडी बहुत अच्छा था, अपने आप को बहुत मेंटेन करके चलता था और <clears throat> अपनी वो अपने आप को बहुत महान योद्धा बनाने के लिए वो रियाज करता रहता था। आ, तलवारबाजी सीखने जाता था डेली। वो सुबह उठते ही मन अपना टाइम से निकल जाता था, समय से निकल जाता था तलवारबाजी सीखने के लिए। वहां से वो शाम को घर लौटता था। लौटते समय वहां पे कुछ लड़कियां उसको देखने के लिए खड़ी होती थी, क्योंकि महान योद्धा था तो उसको लड़कियां काफी इम्प्रेस होती थी। रात को भी वो जंगल में चला जाता था अपना तलवारबाजी मतलब सीखने के लिए। काफी वो दिलचस्पी लेता था अपने काम को लेके और <clears throat> अपने रोज तलवार को वो पत्थर से घिस घिसता था तलवार में धार लगाने के लिए। तो एक समय वो अपने तलवार को बड़े उससे एक लालटेन जला के वो तलवार को घिस रहा था। तो अचानक से उसे पीछे से आवाज आई, उसका उसका नाम लेके किसी ने बुलाया। तो कोई बाबा जी उसे दिखे पीछे। जब वो मुड़ा तो देखा एक बाबा जी है, बहुत ही मतलब आ, जिसे बॉडी से, जिसके बदन से ना चमकदार एक रोशनी से फैल रही है, ऐसा एक चमत्कारी बाबा उसे दिखे पीछे की तरफ। तो उसने एक बार तो इग्नोर मार दिया कि पता नहीं कौन है, वो अपना तलवार घिसने में लग गया।
तो दोबारा उस बाबा की आवाज़ आती है तो वो मुड़ के देखता है और पूछता है कि आप कौन है जो मुझे जानते हैं? तो वो कहता है, तुम यहाँ का महान योद्धा हो, मैं जानता हूँ तुम्हें। तो मेरे से ज़्यादा तुम ताकतवर नहीं हो, मैं ये चीज़ आजमाना चाहता हूँ तुम्हारे ऊपर। तो बड़ा हैरान हुआ वो, कहता है, बताइए क्या करना चाहते हैं आप? कहता है, आप कुछ देखना चाहते हैं? कहता है, क्या? मतलब कुछ भी जो आपको अच्छा लगता हो। उसने बोला कि ठीक है, मुझे महान योद्धाओं का, महान योद्धा दिखाओ कहाँ पे है। तो उसने क्या किया, अपने हाथ से जादू से एक रोशनी सा उसने फैलाया। उसने काफ़ी सारे योद्धाएँ उसने दिख, देख, दिख, देखा उसने उस रोशनी के अंदर। तो वो देख के ना बड़ा मतलब इम्प्रेस सा हुआ कि आ, बड़ा अच्छा अच्छा योद्धा दिख रहे हैं इसके अंदर लड़ते हुए। हाँ बहुत महान महान योद्धा का उसने देखा लड़ते हुए, मारपीट करते हुए। तो उसके बाद वो पाँच मिनट के अंदर वो रोशनी गायब हो गई। तो बाबा जी बोलते हैं, अब तुम क्या देखना चाहते हो? उसने कहा, एक सुंदर सी लड़की मुझे दिखा दो। तो उसने रोशनी से एक सुंदर सी लड़की दिखा दी। तो वो लड़की देख के बड़ा इम्प्रेस हुआ, क्योंकि लड़की बहुत सुंदर थी देखने में, जो उसने रोशनी से दिखाया। तो वो एकदम एक टुक होके देखने ही लग गया उसको। जब तक वो देख रहा था, इतने में पाँच मिनट में वो रोशनी गायब हो गई। जब गायब हो गई तो उसने ना अपने ध्यान को उसने भटका दिया। उसने कहा, ठीक है, अब हो गया है ना आपका, आप जा सकते हैं, मैं अभी काम कर रहा हूँ। तो बाबा जी बोलते हैं कि ठीक है, मैं चला जाता हूँ, पर आपको अगर मेरी ज़रूरत हो तो आधी रात को आप जंगल में आ जाना। कहता है, ठीक है ठीक है। बोल के वो इग्नोर मार के वो अपने काम में लग गया। तलवार वो घिस रहा था, उसमें वो लग गया। अब जब वो रात को सोने के लिए जाता है तो उसको रात को वही अपने दिमाग में वही घुमाता है, वही सुंदर सी लड़की उसको रात को मतलब दिखाई देती है, वही योद्धा उसको दिखाई देता है। करीबन दो तीन दिन बीत गए तो उसके दिमाग में जो है ना वो चीज़ हावी थी कि उसने मुझे योद्धाएँ दिखाए, लड़की दिखाया, हाँ, काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें उसने दिखाया। तो दो तीन दिन बाद उसने सोचा कि क्यों ना जंगल में जाता हूँ, मैं उस बाबा जी से मिलता हूँ। तो वो दो तीन दिन बाद वो आधी रात को जंगल में गया, जाके उसने बाबा जी से वो मिला और वहीं पे खड़े होके उसने काफ़ी चीज़ें उसको बोला कि मुझे थोड़ा सा दिखाओ, महान योद्धा कौन कौन है वो भी दिखाओ, और कई तरह की योद्धा दिखाइए, लड़की दिखाने बोला, लड़की दिखाइए, कई चीज़ें उसने बोला। तो उस बाबा जी ने एक एक करके उसको दिखाया, तो काफ़ी इम्प्रेस हुआ और भी तो खुश हो गया। वो बोला कि ऐसा है, उसने ना मन मन में सोचा क्यों ना बाबा जी को मैं अपने साथ ही रहने बोल दूँ, तो मैं जब चाहे तब मैं देख सकता हूँ, मुझे जंगल भी आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो उसने बाबा जी को बोला, ये इनवाइट किया उसने बाबा जी को कि बाबा जी आप मेरे साथ आके जंगल में रहिए, ओ सॉरी मेरे घर में रहिए, तो कोई दिक्कत भी नहीं होगी। बाबा जी बोले ठीक है, मैं रह लूँगा तुम्हारे साथ। अब क्या था, बाबा जी तो घर में जाके अब रहने लग गए। तो उसके बाद अब चाहे सुबह हो, चाहे रात हो, चाहे दोपहर हो, वो खूब जब भी वो बोले बाबा जी को, तभी बाबा जी उसे कुछ ना कुछ दिखाते रहते थे। कभी वो बोलता था कि मुझे पहाड़ पर्वत दिखाओ, पहाड़ पर्वत देखता था। कभी वो बोलता था मुझे लड़कियों की तस्वीर दिखाई है, सुंदर सुंदर लड़कियाँ दिखा, दिखाते थे। योद्धा लड़ते हुए उसके अंदर दिखाते थे। कई योद्धा तो वो इम्प्रेस भी होता था, कई योद्धाओं का उसने अलग अलग नाम भी रखा था। अब होता क्या है फ्रेंड्स की कुछ दिनों में ना वो बहुत ही अप, मतलब अपने आप को उसने बहुत ही इन सब चीजों के अंदर उसने इतना इन्वॉल्व कर लिया अपने आप को। तो अब धीरे धीरे वो क्या करता था, सुबह जब उठता था ना वो बहाना मारता था कि आज मैं नहीं जाऊँगा, आज मेरी तबीयत खराब है। वो सिर्फ बाबा जी के पास बैठे रहना चाहता था और जो वो बाबा जी को बोलता वही बाबा जी उसे दिखाते और वही बैठे बैठे वो देखता। धीरे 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 ये प्रोसेस जब आगे बढ़ने लगा तो वो काफी कामचोर हो गया। मतलब वो जाता ही नहीं था तलवारबाजी सीखने के लिए, तलवार के लिए वो रात को भी नहीं जाता था जंगल में प्रैक्टिस करने के लिए। अपने तलवार को वो घिसता था, वो भी नहीं घिसता था। धीरे धीरे वो उसने इन सब आदतों से अपनी मतलब वो बिल्कुल आदत छोड़ चुका था एक तरह से। वो धीरे धीरे वो इन सब चीजों में मतलब घूम गया। अब क्या था, उसका शरीर जैसे हष्ट पुष्ट था, ताकतवर था, तो वो शरीर उसका ढीला पड़ गया, मतलब बहुत ही कमजोर सा वो पड़ गया, वीकनेस आ गई उसके शरीर में काफी। अच्छा, लड़कियाँ को वो देखता था पहले, अब उसने लड़कियों को भी देखना छोड़ दिया। जो लड़कियाँ उनको देखती थी वो उन, उनको भी उसने देखना छोड़ दिया, क्योंकि काफी सुंदर सुंदर लड़कियाँ बाबा जी अपने जादू से उसको दिखाते थे, वो उन्हीं पे ही फिदा था। तो उसने बाहर लड़कियों को देखना तक उसने छोड़ दिया। तो ऐसे करते करते फ्रेंड्स उसका जो है काफी साल बीत गया, उसका समय करीबन आठ दस साल उसका बीत गया ऐसे करते करते। और वो इतना कमजोर हो गया, इतना कमजोर हो गया, क्योंकि जब तो वो जवान था, जवान से अब वो आ गया है तीस साल के अंदर, तीस साल हो गए, उसकी उम्र जो है वो तीस साल के पार क्रॉस कर गई थी। सारा शरीर में उसने और भी अपने आप को बर्बाद कर दिया। अब ना वो खाली बैठे बैठे सोचता था, उन महान योद्धाओं को देखता था ना, वो सोचता था यार मैं इनकी तरह क्यों नहीं हूँ, मैं इनकी तरह महान क्यों नहीं हूँ, इन योद्धाओं की तरह मैं महान क्यों ना नहीं हूँ। वो ये सब देख देख के ना रोता था, एक कोने में बैठ के सोचता था। और ये भी देख, कई बार तो वो महान योद्धाओं, जो योद्धाओं को वो बहुत पसंद करता था, उन योद्धाओं को उसने गाली देना शुरू कर दिया, मतलब उल्टा सीधा बोलना शुरू कर दिया, उनकी कमियाँ निकालनी शुरू कर दी।
होता है ना इंसान, जब इंसान जब खुद से कुछ नहीं कर सकता तो सामने वाले की गलती निकालता है। तो वही बात है कि जब वो खुद कुछ नहीं कर पा रहा तो उसने सामने वाले की गलती निकालनी शुरू कर दी। वो बेकार है, वो ये है, वो वो है। तो ऐसे कर करके उसने अपने आप को और ज़्यादा बेकार बना दिया। अब एक दिन बैठ के वो ऐसे ही रो रहा था तो इतने में बाबा जी हँसते हैं बहुत तेज तेज। तो वो कहता है कि मैं रो रहा हूँ, आप हंस क्यों रहे हो इतना? तो बाबा जी बोलते हैं कि मैं यही तो चाहता था तुम्हारे तुम्हारे लिए। कहते हैं, वो एकदम से चौंक गया, कह रहे, क्या कह रहे हो बाबा जी आप ये? कह रहे आप जानते हो मैं कौन हूँ? हकीकत में बाबा जी ने फिर अपने असली रूप में आए। कह रहे, तुम जानते हो मैं कौन हूँ जो मैं तुम्हारे साथ इतने सालों से रह रहा था? तुम्हें पता है मैं कौन हूँ? उसने कहा, नहीं, आप तो बाबा जी हो। कहता है, ना, मैं एक शैतान का दूत हूँ, मैं भी शैतान हूँ, पर जो राक्षस है उसका मैं दूत हूँ, और वो बड़ा राक्षस यहाँ पे कल आपके गाँव में हमला करने आने वाला है। तो उसका तो जैसे कि होता है ना हैरानी वाला फेस, बिल्कुल वैसे वो देख रहा था बाबूजी को। कहता है वो राक्षस जो है वो आज के डेट में लड़ने के लिए आ रहा था, मतलब पहले भी वो आ रहा था लड़ने के लिए, सिर्फ़ आपके वजह से वो आ नहीं पाया क्योंकि आप यहाँ पे बहुत बड़े महान योद्धा थे, तो इसीलिए वो डर के मारे यहाँ आए नहीं थे राक्षस जी। तो यहाँ पे वो आए नहीं थे, तो इसलिए उन्होंने मुझे यहाँ पे ये काम करने के लिए भेजा कि वो आपको, मैं आपको कमज़ोर बना सकूँ। तो ये बात सुन के वो योद्धा जो थे वो बिल्कुल ही तिल मिला गए। कह रहे कि ऐसा, अच्छा ऐसा था, मतलब वो ना सोच में पड़ गया। कहता हाँ इसीलिए मैं यहाँ पे ये काम करने आया हूँ कि आप कमज़ोर पड़ो और कल वो आएँगे, मतलब वो जो राक्षस था, दानव था, वो कल आएगा इस गाँव में, आके वो सबको मारेगा, सब तहस नहस करेगा, जो भी करेगा। तो ये उसका जो था मकसद वो पूरा हुआ एक तरह से। अब क्या था, अब जो वो योद्धा था वो तो बेचारा बहुत ही मतलब उसके मतलब सुनते ही मन जैसे होता है ना, सर में दर्द हो गया, पूरे हाथ पाँव में ताकत जैसे खत्म सी हो गई हो, तो इस टाइप का वो बिल्कुल तिलमिला गया। जब वो इस टाइप से हो गया ना, वो बिल्कुल बेहोश होकर ज़मीन पे गिर गया। तो उसके बाद क्या कहता है वो, बाबा जी मुझे आखिरी बार एक लड़की का फोटो दिखा दो। मतलब लास्ट में भी वो यही बोलता रहा कि मुझे आखिरी बार एक लास्ट लड़की का एक फोटो दिखा दो। तो सोचिए internet कितना ज़्यादा दिमाग खराब करता है लोगों का। तो जो भी है उसने दिखाया। तो यही है फ्रेंड्स आज मेरी मन की बात कि internet, Facebook और whatsup जब तक काम ना हो इन सब चीज़ों से दूर रहे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि ये दिमाग को नष्ट कर रहा है, इंसानों के दिमाग को ये धीरे धीरे नष्ट कर रहा है। तो जो चीज़ हमारे लिए अभी अच्छी बात नहीं है, किसी एक मकसद के लिए अगर आप, किसी काम के लिए अगर आप सोच रहे हो कि हमें कुछ करना है, आगे बढ़ना है, पर बीच रास्ते में ये सबसे बड़ा है internet. तो इससे जितना हो सके आप लोग बच के रहिए, अपने फैमिली में देखिए, सबको बचा के रखिए, ज़्यादा बेटर होगा। जितना हाँ काम है तो ठीक है, क्योंकि internet के बगैर आजकल काम भी नहीं है। काम है तो ठीक है, वो तो करना ही पड़ेगा, पर मेरे हिसाब से फालतू में Facebook लेके बैठना, whatsup लेके बैठना, tv लेके बैठना, तो ये चीज़ थोड़ा सा अगर कम हो सके तो ये ज़्यादा बेटर है। और और फ्रेंड्स एक और बात मैं बोलना चाहती हूँ कि internet जितना हमारे लिए फ़ायदेमंद है उतना ही नुकसान है, तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। तो इसके फ़ायदे को अपनाइए आप लोग, नुकसान को मत अपनाइए। internet Facebook के जितने फ़ायदे हैं उसको आप लोग अपनाने की कोशिश कीजिए, पर नुकसान को नहीं। बाकी मेरे मन की बात आपको कैसी लगी तो प्लीज़ मुझे बताइएगा, और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में फैलाइए। तो मैं आज के लिए इतना ही है फ्रेंड्स, कल मैं फिर आती हूँ आपसे एक न्यू ब्लॉग लेके, नई मन की बात लेके। तो फ्रेंड्स जब तक के लिए बाय।